कोई भी अगर अपरात गठित होता है तो उसके लिए कोई भी बेक्ति क्या करता हैं सबसे पहले जाता है क्या करने पूलिस थाने में जाएगा एकाई या लॉंच कराने आध किशाव हमारी एकाई आध दव्च कर लिजिए हमारे साथ यह अपरात का धितुगा है मान लेज़े उस समय अगर कोई पुलिस आफिसर एफ आई आज नहीं लिखते तो फिर आप क्या करेंगे आपके पास क्या option है आप कहां जाएंगे कि आपके एफ आई आज लिख लिया जाए तो चलिए आज इस वीडियो में हम जानेंगे और मैं आपको पताऊंगा कि अगर एफ आई आर पुलिस स्थाने में अगर नहीं लिखा जाता तो आपके पास क्या विकल्प है आप किसके पास जाएंगे जहां आपकी एफ आई आर दर्ज पो सकती है चलिए मैं शुरू करता है इस वीडियो को और मैं आपका दोस्त योगेश कुमार्शा एडवोकेट और आप जूट चुके हैं आर वाई लॉफ हम के साथ एक ऐसे लीगल प्रेटफॉर्म पे जहां आपको हर तरह की लीगल संबंधित जानकारिया इस वीडियो इस प्रेट प्रफम सूचना रिपोर्ट एफ आई आर किसी भी संगे अपराज की विशेवे सबसे पहले एफ आई यार दर्फ कराना बहुत ज़रूरी है और एफ आई यार ही एक ऐसा इंपोर्टेंट रोल प्ले करता है जहां आपको अपराज आपके साथ अगर गठित हुई है तो उ आपको नया नहीं मिल सकता हम्मान लिजी आपने अफ आयार करवाने के लिए आप थाने में गयें और आपको साथ जो रिपोर्टस लिक्वाने के लिए गया साथ में वह वेकटी और आप दोनों साथ में गये और एहाँ और-प्रफिय दर्च करने की बात कह maltही कि मेरे साथ साहब ऐसे अपराद हुआ है और दर्ज कर लिया जाए वहाँ आपको साथ में ना लिखके और बोल देते हैं कि आप चले जाओ आपके फाइया दर्ज हो चुकी है लेकिन कॉपी नहीं मिलती है फिर आप क्या करेंगे तो आपके पास एक ऐसा बिखल्प है जो धारा एक सुचोवमन तीन कहता है कि आप उनके सुप्रियर यानि जिस पुलिस ठाने में आपने फाइयार लॉंच करने की बात कही जो आपका समद्धी ठाना लगता है उनके अग समरी बना के बाइक पोस्ट या बाइक स्वेम ठीक है आप जाके वहां उनको सारा समरी बताईए अपने सुचना के बारें बताईए लिखित में उनको एक आवेदन दीजिए और उनसे निपेस्ट कीजिए कि साब ऐसे गटित हुई है हमारे साथ अपराद और फाइयार यह हुआ है तो आपका अपायार जो है तो दर्ज करने के लिए सब्वाडिनेट जो पुलिस ठाना है उसको डिरेक्शन देंगे कि आप जो है तो इनकी अपायार दर्ज कीजिए यह आपके पास एक बिकल्प है और भी अगर हम कुछ बात करें एफ आयार के बारे में तो ए वही उनका रिपोर्ट दर्च करेंगे जहां तक हो सके अगर नहीं है तो नॉर्मल जो वहां पर चार्ज में होंगे वह फाइआर दर्च कराएंगे कोई भी मेल ऑफिसर और अगर फाइआर बारे में थोड़ा और हम जानकारी अगर इसमें बात करें इस वीडियो में तो प्राइस्ट का प्राद होता है ये सीड अटेक्स का मादा होता या हुीमन ट्राफिकिंग का मादा ओता है या गुमन मोरिस्त्री का मामला होता है उस कंडिशन में अगर कोई महिला अपने दज कराने के लिए गई और उसकी اफाइआर नहीं लिखी गई तो ये एक 2013 में संसुदन हुआ था तो इसमें धारा 166A IPC कहती है कि पब्लिक सर्मेंट का एक ड्यूटी होता है कि उनकी जो FIR लाउंच करे वो ऐसे समंदित अपरादों में और अगर वो FIR लाउंच नहीं करते तो उनको कम से कम छे महिने से लेके दो साल तक की सजा दी जा सकती है ये इस धारा में 166A में इस परस्ट प्रोविजन दिया गया है सर्डूल वन में और अगर हम बात करें थोड़ा FIR के बारे में और तो जो निसस्त व्यक्ति होते हैं जो चलने फिनने में या थोड़ा सा मेंटरी जो कमजोर होते हैं वो अगर अपना FIR लाउंच कराना चाहते हैं उनके साथ को यह अफ्राज होता है और वो अपना FIR दर्च कराना चाहते हैं तो वो एक रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि जो पुलिस ऑफिसर हैं वो उनके घर पे आके निवासिस्तर पे आके या वो उनके मंच चाहे किसी इस्थान पे आके उनका जो रिपोर्ट है वो दर्च कर लें कि तो आज इस वीडियो में हमने जाना कि कब FIR अगर आपकी FIR अगर आपके साथ अफराद होता है और FIR अगर दर्च नहीं होता है तो आपको कहां जाना है और कैसे आपके FIR दर्च हो सब्सक्राइगी तो चलिए वीडियो को यहीं क्लोज करते हैं और आगे भी इस वीडियो को जाज जाज शेयर करें और लाइक करें कमेंट करें और किसी प्रकारगा को अगर आपके समझते हो तो मुझे परस्नली आप वीडियो में दिये के समबर पे आप परस्नल अकॉंट्मेंट कर सकते हैं थैंक यू